हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, ये है सीता का घर और यहाँ पर सीता और छुटकी की मम्मी आपस में बातें कर रही हैं। आज छुटकी नए फ्रॉक में बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रही है। यहाँ पर सोनल और स्वीटी अपनी एग्जाम के लिए पढ़ाई कर रही हैं।
गाली चिंटू गाली, मैं भी चला गाड़ी, चुक चुक चुक। लुक छुटकी, मैं चला गाड़ी, तू ना चला गाड़ी, मैं चला गाड़ी, चुक चुक चुक, गाड़ी चुक चुक। चिंटू लुक चिंटू, मैं भी चला, लुक जा।
अरे देखो छुटकी कितनी खुश हो रही है गाड़ी देखकर। वैसे कितने की लेकर आई हो सीता तुम चिंटू के लिए गाड़ी? ये गाड़ी एक हजार रुपए की आई है। पास वाले बाजार में बहुत सुंदर सुंदर गाड़ियाँ आई हुई हैं। मैं तो सोच रही हूँ कि कल शॉपिंग करने चली जाऊँ। अगर तुम्हारे पास टाइम हो तो तुम भी आ जाना। हाँ ये सही रहेगा, हम दोनों साथ चलेंगे शॉपिंग करने के लिए। चिंटू और छुटकी को राधा के पास छोड़ जाएँगे। अरे नहीं, दीदी को भी बाजार से कुछ सामान खरीद कर लाना है। अच्छा, अगर हम बच्चों को साथ ले गए तो ये हमें कुछ नहीं खरीदने देंगे, बस परेशान ही करते रहेंगे। वैसे अब काफी रात हो गई है, हम इस बारे में कल बात करेंगे। अब मैं छुटकी को लेकर घर जा रही हूँ, इसके पापा इंतजार कर रहे होंगे। चलो बेटा घर चलते हैं। छुटकी तुम बहुत देर से गाड़ी में झूल रही हो, अब हमें घर जाना चाहिए। आ जाओ मेरी प्यारी बेटी। लेकिन छुटकी है कि गाड़ी से उतरने का नाम ही नहीं ले रही है।
मम्मा मैं झूल, मम्मा मैं घर ना जा, मैं घर ना जा मम्मा, मैं झूल, बहुत ज्यादा झूल।
जिद नहीं करते हैं छुटकी, देखो बहुत रात हो गई है, तुम्हें सोना है अब।
चिंटू मैं घर जा, चिंटू जा छुटकी, अब मैं गाड़ी चला जा। <laughs> मैं गाड़ी चला। <laughs> गंदा चिंटू, मोटा चिंटू, मैं घर जा अब, मैं ना बोल गंदा मोटा चिंटू।
<laughs> अरे अरे तुम तो नाराज हो गई, आ जाओ मेरे पास। ऐसा नहीं कहते, चिंटू एक अच्छा बच्चा है। चलो अब तुम मेरे साथ, बहुत ज्यादा बोलने लगी हो तुम आजकल। ठीक है सीता, अब मैं जा रही हूँ। ये बच्चे भी ना पता नहीं क्या क्या बोलते रहते हैं। अरे ये छुटकी भी ना पता नहीं क्या क्या बोलती रहती है। इसकी बातें सुनकर तो मुझे बहुत हंसी आती है। <laughs> इधर राधा रसोई में खाना बना रही होती है। चावल बनकर तैयार हो गई हैं, अब मैं सबको खाने के लिए बुला लेती हूँ।
हम्म, बड़ी अच्छी महक आ रही है, लगता है बहुत ही ज्यादा टेस्टी बना है खाना। सोनल, स्वीटी आ जाओ, खाना बन गया है, खाना खा लो। सीता चलो तुम भी, खाना बन गया है। अरे दीदी आपने अकेले ही सारा काम कर लिया। हाँ सीता, सब काम हो चुका है, अब तुम सब आकर खाना खा लो। मैंने सबके लिए टेस्टी चावल बनाए हैं। ये मम्मा ने चावल बनाए हैं, मैं भी चावल खाऊंगी, मुझे चावल बहुत पसंद है मम्मा। हाँ जल्दी करो, नहीं तो चावल ठंडे हो जाएंगे और फिर तुम्हें अच्छे नहीं लगेंगे। ला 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 ला। सब लोग आकर सोफे पर बैठ जाते हैं और खाना खाने लगते हैं। वहीं पास ही चिंटू अपनी गाड़ी में बैठा होता है।
मम्मा खिलौना, मेरा खिलौना मम्मा।
मैं खाना खाकर देती हूँ तुम्हें चिंटू, तुम भी खा लो चिंटू खाना।
ना दीदी, मैं ना खा, मैं दूध पी, मैं सोता।
सब लोग चिंटू की बात सुनकर हंसने लगते हैं। सब लोग खाना खा लेते हैं।
मम्मा खिलौना।
हाँ चिंटू चलो देती हूँ। चलो सोनल अब हम खेलेंगे। नहीं तुम पढ़ाई कर लो, कल तुम्हारा एग्जाम है सोनल स्वीटी। अरे मम्मा हमने बहुत ज़्यादा पढ़ाई कर ली है, हम पढ़ाई कर कर के थक गए हैं मम्मा। चलो कोई बात नहीं, तुम कुछ देर खेल लो, तब तक मैं ये सारे बर्तन धो देती हूँ। ऐसा कहकर राधा सारे बर्तन लेकर धोने के लिए रसोई में चली जाती है। लो चिंटू तुम्हारा खिलौना, तुम रात को सोते समय इसी खिलौने से खेलते हो। <laughs> अब मैं जाकर वो लैंप ठीक कर लेती हूँ, पता नहीं कैसे खराब हो गया। अगर ये मुझसे ठीक ना हुआ तो कल इसे मैकेनिक के पास लेकर जाना होगा।
अब तो सोच लिया, सोता लल्ला लल्ला लोरी।
आओ स्वीटी मुझे पकड़ो, मैं जल्दी से भागती हूँ, तुम मुझे नहीं पकड़ पाओगी। <laughs> और इस तरह से सोनल भागने लगती है और वह भागकर सोफे के ऊपर चढ़ जाती है। आ जाओ स्वीटी, पकड़ो मुझे, मैं अभी आती हूँ और मैं तुम्हें पकड़ लूंगी। ऐसा कहकर स्वीटी जल्दी से सोनल के पीछे भागने लगती है और वह भी जल्दी जल्दी सोफे के ऊपर चढ़ जाती है। मैंने तुम्हें पकड़ लिया स्वीटी, अब तुम्हारी बारी है, अब तुम मुझे पकड़ोगी। नहीं अब मैं तुम्हें नहीं पकड़ूंगी, अब हम ये वाला गेम खेलेंगे, कूदो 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 सोफे पर कूदो। <laughs> बहुत मजा आ रहा है सोफे पर कूदने में। कूदो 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 सोफे पर कूदो। <laughs> अरे आखिर ये लैंप ठीक हो ही गया। मैं जाकर दीदी को बताती हूँ, मैं इसे चलाकर देखती हूँ। हम्म, अरे देखो कितने अच्छे से चल रहा है। दीदी दीदी देखिए लैंप ठीक हो गया। आपका फेवरेट लैंप मैंने ठीक कर दिया दीदी। अरे ये दीदी कहाँ चली गई इस समय? दीदी कहाँ है आप? इधर राधा कुक्की से बात कर रही होती है। कुक्की तुम वहाँ मत बैठो, एक मोटी बिल्ली आती है रोज, कहीं वो तुम्हें खा ना जाए।
दीदी आप यहाँ हैं, मैं आपको कब से ढूंढ रही हूँ। चलिए देखिए आपका लैंप ठीक हो गया। अरे क्या वो लैंप ठीक हो गया? बहुत अच्छी बात है, उसे यहाँ कुक्की के घर के पास रख देती हैं। यहाँ बहुत अंधेरा रहता है, आजकल वो मोटी बिल्ली भी आने लगी है। हाँ दीदी चलिए देखिए मैंने आपका लैंप अच्छे से ठीक कर दिया है। यह देखिए कितने अच्छे से चल रहा है। अरे वाह राधा, तुमने तो कमाल ही कर दिया। अब इस लैंप को कुक्की के घर के पास रख दो राधा। ठीक है दीदी, मैं इसे अभी बाहर आंगन में रख कर आती हूँ। ऐसा कहकर सीता लैंप को उठाती है और बाहर की तरफ जाने लगती है। मैं ये लैंप यहाँ रख देती हूँ। देखो कुक्की, मैंने तुम्हारे घर के पास कितनी ज्यादा रोशनी कर दी है। कितना अच्छा लग रहा है हमारा आंगन इस लैंप के जलने से। <laughs> अब मैं जाती हूँ और चिंटू को सुला देती हूँ। अरे चिंटू, क्या कर रहे हो तुम?
मैं चिड़िया सुला, मैं चिड़िया सुला मम्मा।
<laughs> अरे मेरे चिंटू ने तो अपनी चिड़िया को सुला ही दिया। <laughs>
मम्मा मैं सो मम्मा गोदी।
अरे आ जा मेरा बच्चा, मैं तुम्हें गोद में लेकर सुलाती हूँ। <laughs> ऐसा कहकर सीता चिंटू को गोद में ले लेती है और उसे सुलाने लगती है। सो जा प्यारे चिंटू, सो जा।
मैं ना सो मम्मा, ऐसे ना सो। लल्ला लल्ला लोरी गा मम्मा, फिर चिंटू सो मम्मा।
<laughs> अरे तुम्हें लल्ला लल्ला लोरी वाला गाना सुनना है? आ जाओ, मैं तुम्हें वही लोरी गाकर सुनाती हूँ। लल्ला लल्ला लोरी, दूध की कटोरी, दूध में बताशा।
बंदर करे तमाशा।
देखो स्वीटी, सीता मासी कितनी मीठी मीठी लोरी गाकर चिंटू को सुलाती है। आज हम भी मम्मा को कहते हैं कि हमें लोरी गाकर सुनाए। इधर चिंटू सीता की लोरी सुनकर सो जाता है। पास ही चिंटू की चिड़िया भी सो रही होती है। मम्मा मम्मा, आज आप भी हमें लोरी गाकर सुनाइए ना चिंटू की तरह। ये कैसी बातें कर रही हो तुम दोनों? आ जाओ, सो जाओ मेरे पास। नहीं मम्मा, हम ऐसे नहीं सोएंगे, हमें भी लोरी सुननी है, आप हमें लोरी सुनाइए। अरे तुम तो बहुत बड़ी हो गई हो, तुम क्या लोरी सुनोगी? तो कोई कहानी सुना दो ना मम्मा, हमें कहानी सुननी है। हाँ मम्मा, मुझे भी कहानी सुननी है, सुनाओ ना मम्मा। ठीक है, तुम आंखें बंद करो, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ। बहुत समय पहले की बात है, किसी जंगल में एक शेर रहता था। वह एक पेड़ के नीचे सो रहा था कि तभी एक चूहा अपने बिल से बाहर आता है और शेर के ऊपर उछल कूद करने लगता है।
शेर को बहुत गुस्सा आता है और वो शेर को पकड़ लेता है। क्या वह चूहे को खा जाता है मम्मा? हाँ मम्मा, बताइए। अरे नहीं, तुम सुनो तो सही। वह शेर चूहे को खाने ही वाला था कि चूहा उसे कहता है, तुम मुझे छोड़ दो, मैं किसी दिन तुम्हारे काम आऊँगा। अरे ये क्या, ये दोनों तो कहानी सुनते सुनते ही सो गई। हाँ, अब मुझे भी नींद आने लगी है, मैं भी सो जाती हूँ। और इस तरह राधा भी सो जाती है। दोस्तों, अगर आपको आज की कहानी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम जल्दी ही मिलते हैं अगली कहानी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।